Hello Friends, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में। आइए आपको बता दें कि कानपुर यूनिवर्सिटी यानी छत्रपति साहू जी महाराज यूनिवर्सिटी का जो एम ए सेकेंड ईयर का प्राइवेट फॉर्म है वो आप किस तरह से भरेंगे। तो चलिए आपको जाना है सबसे पहले गूगल का क्रोम ब्राउजर में, उसमें आपको टाइप करना है CSJMU, इसमें सर्च कर देना है। सर्च बार में क्लिक करने के बाद आप ये देखेंगे पहला ही लिंक आ रहा है छत्रपति साहू जी महाराज, इस पर क्लिक करना है आपको। क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ आप देख सकते हैं online application for private single subject exam 2021, इस पर आपको क्लिक करना है। आपको बता दें एक बार ध्यान रखना है आपको, यहाँ थ्री डॉट्स पर जाकर आपको डेस्कटॉप साइट लगा लेनी है, तभी आपको सारे ऑप्शंस क्लियरली विजुअल होंगे। उसका नीचे स्क्रॉल करेंगे आपको मिलेगा अप्लाई now, apply now पर क्लिक करेंगे। यहाँ देखेंगे लिख कर आ रहा है are you submitting private single subject examination for the session 2020 to 21 for the first time. अगर फर्स्ट टाइम करने तो येस कर देंगे, नहीं तो नो कर देंगे। चाहे हम येस कर रहे हैं फर्स्ट टाइम। और ये देखेंगे हम प्राइवेट एग्जाम के लिए फॉर्म भर रहे हैं तो प्राइवेट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे कोर्स सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे हम एम ए सेकेंड ईयर के लिए भर रहे हैं ये सिलेक्ट कर लिया। नीचे स्क्रॉल करेंगे, एम ए सेकेंड ईयर के लिए भर रहे हैं तो यहाँ पे देखिए आपको ये सिलेक्ट करनी पड़ेगी और यहाँ पर एम ए फर्स्ट ईयर का रोल नंबर भरना पड़ेगा और यहाँ प्राइवेट सिलेक्ट है, इसे प्राइवेट सिलेक्ट ही रहने देंगे। तो चलिए ये सिलेक्ट कर लेते हैं किस ईयर में आपने एम ए फर्स्ट ईयर किया है, 2020 में किया है। उसके बाद यहाँ पर अपना रोल नंबर भर लेंगे। रोल नंबर भरने के बाद यहाँ सबमिट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद देखेंगे ये आपके सामने पेज ओपन होकर आ गया है। सबसे अच्छी बात क्या है इसमें, आप एम ए सेकेंड ईयर का फॉर्म भरेंगे तो ये आपके सामने आ जाएंगी। ये देखिए एम ए प्रीवियस का ये सारा डाटा आपके सामने आ गया है, क्योंकि ये एम ए फर्स्ट ईयर में कोविड नाइन्टीन के चलते एग्जाम नहीं हुआ था, प्रमोट किया गया था, तो इस वजह से यहाँ पर मार्क्स की जगह पर क्रॉस बन के आ रहा है, यानी एम ए सेकेंड ईयर के लिए आप प्रमोट कर दिए गए हैं। नीचे स्क्रॉल यहाँ पर आ रहा है एग्जामिनेशन डिस्ट्रिक्ट, आप किस डिस्ट्रिक्ट में एग्जाम देना चाह रहे हैं, अपना होम डिस्ट्रिक्ट ही भरिएगा। और यहाँ पर आपको आधार नंबर भरना है अपना, और यहाँ पर मीडियम ऑफ मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन, यहाँ पर हिंदी मीडियम में आपको एग्जाम देना है या फिर इंग्लिश में देना है, वो आप सिलेक्ट कर लीजिएगा। और उसके बाद नीचे देख सकते हैं स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर आपको एक इलेक्टिव पेपर चूज करना पड़ेगा। बाद बाकी तो वन टू थ्री फोर पेपर तो हैं ही, उसके बाद इलेक्टिव पेपर्स में एक दो तीन पेपर्स में कोई एक सेलेक्ट करना पड़ेगा, वो आप अपने अकॉर्डिंग सिलेक्ट कर लेंगे। ये उसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर आएगा I agree all terms and condition, इसे आप चेक मार्क करेंगे। चेक मार्क करने के बाद यहाँ सबमिट पर क्लिक कर देंगे।
सबमिट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा। ये आपका रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा फॉर एप्लीकेशन, इसको आप नोट डाउन कर लेंगे। उसके बाद अगली स्टेप आएगी, आपके सामने आपको ये पेमेंट करना पड़ेगा। किससे पेमेंट करना है आपको, नेट बैंकिंग से या अपने डेबिट या क्रेडिट कार्ड से। तो जो भी आपका ऑप्शन हो वो आप चूज कर लीजिएगा। जैसे हम मान लीजिए डेबिट या क्रेडिट कार्ड से करेंगे तो ये ऑप्शन चूज कर लिया और प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे। प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। ये सारी डिटेल आपके सामने आ जाएगी और नीचे देखेंगे पे नाउ आ रहा है, पे नाउ पर आपको क्लिक करना है। ये अमाउंट आ रहा है, कितना आपको अमाउंट पे करना है, पे नाउ पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद नीचे देखेंगे ये ऑप्शन आ रहा है, अगला पेज ओपन हो गया आपके सामने आ रहा है पे नाउ, कंफर्म कर देंगे, पे नाउ पर क्लिक कर देंगे। अगला पेज ओपन होगा, देखेंगे आपके पास मास्टर कार्ड है या वीजा कार्ड है, वो आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। आप देखिएगा कानपुर यूनिवर्सिटी में दो ही कार्ड से पेमेंट कर सकते हैं, या आपके पास मास्टर कार्ड होना चाहिए या वीजा कार्ड होना चाहिए, जो भी कार्ड हो आप चूज कर लेंगे। इसमें आपको अपनी डिटेल भरनी है, यहाँ पे अपना कार्ड नंबर, यहाँ पे एक्सपायरी डेट, मंथ ईयर और सिक्योरिटी कोड जो आपका सीवीवी नंबर है, लास्ट थ्री डिजिट का जो पीछे दिया गया होता है वो आप भर लेंगे। चलिए भर लेते हैं। सारी डिटेल भर लेने के बाद इधर देखेंगे इस साइड आ रहा है ऑप्शन पे नाउ, इस पर क्लिक करेंगे। थोड़ी प्रोसेसिंग होगी, आपको पेज को बैक नहीं करना है। प्रोसेसिंग होने के बाद आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, वो आपको यहाँ पर ओटीपी भरना है। ओटीपी भर लेने के बाद आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। सबमिट पर क्लिक करने के बाद आप थोड़ा वेट करेंगे, पेमेंट प्रोसीड प्रोसेस में हो रहा है और आपका ये पेमेंट सक्सेसफुल हो चुका है, आपका ये फॉर्म कंप्लीट भर चुका है, ये रजिस्ट्रेशन नंबर दे दिया गया है और नीचे लिख कर आ रहा है your online form for private exam 2020-21 accepted, please visit the Kanpur University site regularly for any further information. ठीक है, तो एडमिट कार्ड वगैरह जारी होगा, जो भी इंफॉर्मेशन होगी वो आपको रेगुलरली चेक करते रहना है अपनी इस वेबसाइट पर कानपुर यूनिवर्सिटी की। और यहाँ पर आ रहा है click here to print form, इस पर क्लिक करके आप अपना फॉर्म प्रिंट कर लेंगे और फ्यूचर के लिए सेव कर लेंगे। चलिए इस पर क्लिक करते हैं। इस तरह से आ गया। यहाँ देखेंगे ये आ रहा है प्रिंट, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इस तरह से पीडीएफ में आ जाएगा। यहाँ पर आपको इस साउंड पर क्लिक करना है और नीचे इस तरह से आएगा ऑप्शन, नीचे सेव पर क्लिक कर देना है। इस तरह से आपका सेव हो गया है और बैक पर जाएंगे।
इस तरह से आपका फॉर्म सक्सेसफुली भर चुका है और एम ए सेकेंड ईयर का ये था, क्योंकि बहुत आसान है। अगले वीडियो में हम आपको बताएंगे एम ए प्रीवियस है या जो हमारे सिंगल सब्जेक्ट से अभ्यर्थी फॉर्म भरना चाहते हैं वो किस तरह से भरेंगे। आपकी जानकारी कैसे लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का thank you.